Hello everyone, welcome to school lesson. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ साइंस का Chapter 15 Light. तो इसके वीडियो में हम लोग रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट वगैरह ये सब कवर कर चुके हैं। तो आज हम लोग देखेंगे playing with a spherical mirror. तो स्फेरिकल मिरर कैसा होता है उस बारे में हम लोग देखेंगे। तो पहली और बुजू से है जो है वो लोग वेट कर रहा था डिनर का। जब वेट कर रहा था बुजू ने क्या किया, उसका जो प्लेट था स्टील का, स्टेनलेस स्टील का जो प्लेट था वो उठा के अपनी इमेज को देखने लगा। मतलब वो अपनी फेस के सामने लेके आया तो उस वो जो प्लेट था प्लेट में उसका इमेज दिखने लगा। ओ this plate act as a plane mirror. तो जो जब उसका इमेज दिखने लगा तो प्लेन मिरर में क्या होता है, इमेज जो है वो इरेक्ट होते हैं, है ना। तो वुजू ने जब अपनी इमेज को देखा तो उसने देखा कि उसका जो इमेज है वो इरेक्ट है, मतलब वो जो प्लेट है वो प्लेन मिरर जैसा एक्ट कर रहा था। तो वहाँ पे जो है उसका इमेज सीधी दिख रहा था, इरेक्ट दिख रहा था और सेम साइज़, मतलब वो जैसे थे वो जैसी थी उसी तरीके का दिख रहा था, सेम साइज़ का दिख रहा था। उसके बाद बुजू के बाद पहली ने क्या किया, वहाँ पे जो एक स्पून था, छोटा छोटा वाला जो स्पून होते हैं वो उस स्पून को उठाया और स्पून का जो बैक साइड है उसे अपने इमेज को देखने लगा। तो जो स्पून होता है ना, स्पून इस तरीके का जो छोटा वाला स्पून होता है, तो स्पून को उठाया और ये वाला जो साइड है, ये वाला जो साइड है, इस साइड से वो खुद को देखने लगा। देखने के बाद वुजू ने क्या बोला कि ये जो स्पून है ये भी मिरर जैसा काम करता है, कुछ टाइप का मिरर जैसा ये भी काम करते हैं, लेकिन ये प्लेन मिरर नहीं है क्योंकि वहाँ पे उसका जो इमेज था वो इरेक्ट नहीं था, जो कि स्पून छोटा है फिर भी उसका इमेज उसमें दिख रहा था, तो वो भी कोई एक टाइप का मिरर ही होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी एक कार्व्ड शाइनिंग सरफेस में आप अपनी इमेज को देख सकते हैं। कार्व्ड का मतलब होता है इस तरीके का गुफा जैसा। स्पून कैसा होता है, गुफा जैसा होता है ना, जैसे कि इस तरीके से अंदर की तरफ ऐसा होता है स्पून, तो इसे कार्व्ड कहा जाता है। तो आप कार्व जैसा कोई भी एक चिकना सा शाइनिंग सा सरफेस में आप अपनी इमेज को देख सकते हैं। तो एक्टिविटी 15.5 में क्या बोला है कि आपको एक स्टेनलेस स्टील का स्पून लेना है, उसको क्या करना है, आपकी फेस के पास लेके आना है और उसमें आपको खुद को देखना है। जब आप खुद को देखेंगे तो आप देखेंगे कि वो जो इमेज था क्या वो डिफरेंट दिख रहा था, क्या उसका साइज़ लार्जर या शॉर्टर कुछ इस तरीके का दिख रहा था। तो देखिए अगर आप स्पून की बैक साइड में, मतलब जो आउटर साइड है उसमें अगर खुद को देखेंगे तो आपका जो इमेज है वो इरेक्ट ही दिखेगा, थोड़ा सा स्मॉल ज़रूर दिखेगा, लेकिन जो है आपको इसका जो इमेज है वो सीधी ही दिखेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, now look at your image using, अभी आपको क्या करना है कि चम्मच का जो अंदर की तरफ वाला पार्ट है उसमें आपको खुद को देखना है। जब आप देखेंगे तो देखेंगे कि इस बार आपका जो इमेज है ये सीधी हो गया है, साइज़ में भी थोड़ा सा बड़ा हो गया है। और आप इसको अगर खुद के पास लेके आएंगे, जितना अपने अपने पास लेके आएंगे उतना ही आपकी जो, अ, इमेज है, आपकी जो इमेज है वो थोड़ा सा इन्वर्टेड देखने लगेगा। You can, uh, also compare the image of your pen और pencil instead of your face. तो आप चम्मच में, चम्मच का जो, अ, साइड है उसमें आप अपनी पेंसिल, अ, then pen ये सब भी देख सकते हैं अपनी फेस देखने की वजह। तो the curved shining surface of a spoon act as a mirror. तो जो कार्व्ड वाला, अ, जो सर्फिंग, अ, जो शाइनिंग स्पून का जो कार्व्ड वाला हिस्सा होता है, ये वाला जो हिस्सा होता है अंदर की तरफ वाला, वो क्या करते हैं, मिरर जैसा एक्ट करते हैं। The most common example of curved mirror is a spherical mirror. तो कार्व्ड मिरर का जो एग्जाम्पल है, मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल है, वो है स्फेरिकल मिरर। तो if the reflecting surface of a spherical, spherical mirror is concave, it is called the concave mirror. Concave मतलब अगर जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, मतलब जहाँ पे आपका इमेज दिख रहा है वो, वो अगर कॉनकेव है, कॉनकेव का मतलब होता है, ये देखिए ये वाला है कॉनकेव। कॉनकेव का मतलब होता है कि ये वाला जो पार्ट है अंदर की तरफ कैप वाला जो पार्ट है, इसमें अगर आपकी इमेज दिखेगा तो वो है कॉनकेव, मतलब कैप में आपका इमेज दिख रहा है, तो इसलिए ये है concave. It is called the concave mirror. अगर अंदर वाला पार्ट में इमेज दिख रहा है, ये वाला पार्ट में अगर इमेज दिख रहा है तो इसे क्या कहा जाएगा, कॉनकेव कहा जाएगा। और if the reflecting surface is convex then it is the convex mirror. और अगर आपकी इमेज ये बैक साइड में, जैसे कि स्पून का, ये तो स्पून जैसा ही है, ये है स्पून का अंदर वाला पार्ट, अगर अंदर वाला पार्ट में आपके इमेज दिख रहा है तो उसे क्या कहा जाएगा, कॉनकेव मिरर कहा जाएगा। और अगर स्पून का बैक साइड में, स्पून का अगर बैक साइड में आपको इमेज दिखने लगेगा तो ये क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स मिरर हो जाएगा। तो दो टाइप की मिरर से यहाँ पे आपको पता चला। पहले तो आपने प्लेन मिरर देखा ही है, तो अभी आपने देखा कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर क्या है। अगर केव में दिख रहा है अंदर वाला पार्ट, इस तरीके के पार्ट में अगर आपकी इमेज दिख रहा है तो ये क्या हो गया, कॉनकेव मिरर। अगर आपकी इमेज बाहर वाला बैक साइड में दिख रहा है तो ये क्या हो जाते हैं, कॉन्वेक्स मिरर हो जाते हैं।
तो इसके बाद देखिए क्या है। तो अभी आप लोग ने एक टर्म देखा स्फेरिकल, है ना, जो कॉन्वेक्स और कनकेव मिरर है उसे स्फेरिकल मिरर कहा जाता है। तो ऐसा क्यों कहा जाता है, इसे देखने के लिए आप क्या करिए कि जो रबर का बॉल होता है ना, एक बॉल ले लीजिए और उसको ना साइड में या फिर बीच में कहीं पे भी उसको कट कर दीजिए। एक पोर्शन को आप नाइफ से या फिर हैक्सो ब्लेड से कट कर दीजिए। और कट करते वक्त आपको केयरफुल होना है, आप अपने एल्डर्स की हेल्प ले सकते हैं इस बॉल को कट करने के लिए। उसके बाद the inner surface of the cut ball is called convex concave. जब आप बॉल को काटेंगे तो वो इस तरीके का हो जाएगा। ये जो इनर वाला पार्ट है, केव जैसा, गुफा वाला जैसा जो पार्ट है, इसे कहा जाता है concave and the outer surface is called the convex. और जो आउटर पार्ट है उसे कहा जाता है कन्वेक्स। तो ये देखिए, ये जो इनर वाला जो पार्ट है इसे कहा जाता है कॉन्केव सरफेस और ये जो आउटर वाला जो पार्ट है इसे कहा जाता है कन्वेक्स सरफेस। अभी आपको क्लियर हो गया होगा कॉन्केव और कन्वेक्स सरफेस क्या है। तो अभी देखिए जो इनर साइड है, जो मिरर का, स्पून का जो इनर साइड है वो कॉन्केव मिरर जैसा एक्ट करते हैं। इनर साइड इस तरीके का होता है तो वो जो है वो कॉन्केव मिरर जैसा एक्ट करते हैं। और उसका जो आउटर साइड है, ये वाला जो साइड है, this act like a convex mirror, ये कन्वेक्स मिरर जैसा एक्ट करते हैं। You know that the image of an object formed by a plane mirror cannot be obtained on a screen. Let us investigate. तो जो क्या होता है कि जो प्लेन मिरर होते हैं, अगर आपने प्लेन मिरर पे कोई इमेज बनाया है, उस इमेज को अगर आप यहाँ पे अगर कोई स्क्रीन रखते हैं तो वो इमेज स्क्रीन पे नहीं आते हैं। तो ये वाला जो एक्टिविटी है ये हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे। तो ये है एक्टिविटी, एक्टिविटी 15.6, 15.6 एक्टिविटी जो कॉन्केव मिरर वाला एक्टिविटी है। इसे करने के लिए आपको इसको सनलाइट में करना है। तो आपको केयरफुल होना है कि आप डायरेक्टली सनलाइट की तरफ ना देखें, as it may damage your eyes, ये आपकी आँखें ख़राब कर सकते हैं। तो आप जो है जो सन का जो इमेज है वो देख सकते हैं। आप कोई भी स्क्रीन पे या फिर वॉल पे कहीं पे भी जहाँ पे सन का इमेज आते हैं आप उस इमेज को देख सकते हैं। आप डायरेक्टली सन की तरफ देखेंगे तो आपकी आँखें ख़राब हो जाएगी। तो इस एक्टिविटी में आपको क्या करना है, कॉन्केव मिरर लेना है। आपको पता है कॉन्केव मिरर किस टाइप का होता है, तो इस तरीके का एक इमेज आपको लेना है।
तो ये है कि आपका कॉन्केव मिरर, इस तरीके का, इस तरीके का जो मिरर होता है वो कॉन्केव मिरर है। तो आपको जो है एक कनकेव मिरर लेना है, तो उसको आपको सन की तरफ करके फेस करके उसको आपको पकड़ना है। तो ये वाला जो साइड है इसको आपको सन की तरफ रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसका जो रिफ्लेक्शन है उस रिफ्लेक्शन को आपको पेपर पे गिराना है। ये वाला गेम भी आपने खेला होगा कि मिरर का अगर सन की तरफ रखा जाता है तो उसका रिफ्लेक्शन आते हैं, उसको हम लोग अलग अलग घुमा के खेलते भी हैं, है ना। तो उसी तरीके से आपको जो है उसका जो रिफ्लेक्शन है उसको एक पेपर पे गिराना है और उस पेपर को आपको एडजस्ट करके इसी तरीके इस जगह पे रखना है कि वो जो स्पॉट है, जो सन का मतलब जो इमेज है वो थोड़ा सा ना बड़ा दिखे, क्योंकि कई बार आप जब घुमाएंगे ना कई बार छोटी दिखती है, कई बार बड़ी दिखती है। तो जिस जगह पे ब्राइट और थोड़ा बड़ा दिखता है तो वहाँ पे लेके आपको इसको होल्ड करना है, ठीक है। और आपको इसको कुछ टाइम के लिए बिना हिलाए वहीं पर रखना है और उसके बाद आप देखेंगे कि जो पेपर है वो जलना शुरू हो गया है। तो ये जो ब्राइट वाला जो स्पॉट है जहाँ पे आपने क्या किया था, मिरर को रखा था, तो ये जो ब्राइट वाला जो बड़ा वाला स्पॉट है वो क्या है, सन का इमेज है। तो इस इमेज को जब आप नोटिस करेंगे formed on a screen, notice that this image is formed on a screen, तो आप देखेंगे कि ये जो इमेज है ये स्क्रीन पे दिखेगा। An image formed on a screen is called real image. तो जब स्क्रीन पे कोई इमेज बनता है तो उसे रियल इमेज कहा जाता है। तो एक्टिविटी 15.2 में आपने देखा था किस तरीके से इमेज रियल इमेज बनता है। तो the image formed by plane mirror could not obtain on a screen, such image is called virtual image. तो आप देखिए जो कर्व वाला मिरर है, कर्व वाला मिरर से जो इमेज बनता है वो इमेज क्या होता है कि स्क्रीन पर दिखता है। जब स्क्रीन पर दिखता है तो उसे रियल इमेज कहा जाता है। और अगर प्लेन मिरर से कोई इमेज बनता है तो वो स्क्रीन पर नहीं दिखता है। तो प्लेन मिरर में जो इमेज होता है, प्लेन मिरर में जो इमेज दिखता है उस इमेज को, उस इमेज का आप लोग स्क्रीन पे नहीं देख सकते। जिस तरीके से आप लोग ने कर्व मिरर का इमेज जिस तरीके से आप लोग स्क्रीन पे, जैसे कि आप लोग ने पेपर पे देखा था, ठीक है। तो अगर आप लोग प्लेन मिरर यूज़ करके यूज़ करके बनाएंगे इमेज, मतलब सनलाइट पे पकड़ेंगे तो वो जो है वो पेपर पे नहीं गिरेगा, इसलिए इसको कहा जाता है वर्चुअल इमेज। तो let us obtain the screen of the image of candle flame formed by a concave mirror. तो हम लोग कनकेव मिरर का और एक्टिविटी देखेंगे लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.